हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Ps Art यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम है लीना जैन। आज का हमारा टॉपिक है best WordPress plugin for website speed. तो आज के वीडियो में हम यही देखने वाले हैं कि वेबसाइट को स्पीड को बढ़ाने के लिए हम कौन से प्लगइन्स यूज कर सकते हैं। तो अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मैं नेक्स्ट कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
ओके गाइस, तो अब हम आ गए हमारे लैपटॉप स्क्रीन में और यहाँ पर हम इस वीडियो में देखने वाले हैं कौन से ऐसे पांच प्लगइन्स है जो हमारे वेबसाइट की स्पीड को यानी कि हमारे वेबसाइट के परफॉर्मेंस को इंप्रूव कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर लिस्ट में जो पहला नाम है वो है W three total cache. Guys ये एक कैशे प्लगइन है। इस प्लगइन का यूज करके हम अपने कैशे को तो क्लियर कर ही सकते हैं, लेकिन इसके अलावा भी ये प्लगइन बहुत सारे काम करता है, जैसे कि हमारे वेबसाइट के ओवरऑल एसईओ को इंप्रूव करता है और जो कोर वेब वाइटल्स होते हैं यानी कि आपके वेबसाइट की कुछ ऐसी चीजें जिसका शायद आपको पता भी नहीं होगा, जैसे कि स्क्रिप्ट होंगे, एचटीएमएल होंगे, जावा, इसके अलावा आप सीएसएस के जो फाइल्स होते हैं, इन सबको मिनीफाई करने का भी काम ये करता है। इसके काम में से सिर्फ एक छोटा सा एक वर्क ये भी रहता है और इसके अलावा पूरा ओवरऑल जो एक्सपीरियंस रहता है आपके वेबसाइट के परफॉर्मेंस का, उसको भी ये इंप्रूव करता है। ठीक है, और आपके वेबसाइट की जो लोडिंग टाइम को ये कम कर देता है और इसी वजह से आपकी वेबसाइट की जो स्पीड है वो बढ़ जाती है। मतलब ओवरऑल आपके वेबसाइट को ऑप्टिमाइज कर देता है। इस तरीके की आप जब चेक करोगे जीटी मैट्रिक्स या फिर गूगल पेज इनसाइट्स पे, तब आपकी वेबसाइट की जो परफॉर्मेंस है वो इंप्रूव हो जाएगी तो W three total cache plugin को इंस्टॉल करने के बाद। यानी कि इंस्टॉल करने के बाद आपको थोड़े बहुत सेटिंग्स उसमें करने पड़ेंगे, यानी कि आपको उसके अंदर कैशे को क्लियर करना होगा और मिनीफाई वगैरह करना होगा, जो कि एक एक बटन क्लिक पे हो जाते हैं। और उसके बाद अगर आप दोबारा चेक करोगे अपने साइट को तो उसकी जो परफॉर्मेंस है बहुत ही ज्यादा इंक्रीज हो चुकी होगी। इसके अलावा ये जो प्लगइन है ये कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क यानी कि जो सीडीएन रहते हैं, क्लाउडफ्लेयर सीडीएन की अगर हम बात करें तो उन सब सीडीएन के साथ भी मिलकर काम करते हैं, यानी कि इंटीग्रेट उन सीडीएन को अपने वेबसाइट के साथ इंटीग्रेट करने में भी डब्ल्यू थ्री टोटल कैशे जो है वो हेल्प करता है। ठीक है, तो ये फीचर भी डब्ल्यू थ्री टोटल कैशे में आपको मिल जाएगा। अब गाइज अगर आपको क्लाउडफ्लेयर का प्रीमियम सीडीएन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में चाहिए अपने ब्लॉग के लिए या फिर ई कॉमर्स वेबसाइट यानी कि या फिर बिजनेस वेबसाइट, पर्सनल वेबसाइट, जो भी वेबसाइट है आपको, अगर आप क्लाउडफ्लेयर सीडीएन आपको फ्री ऑफ कॉस्ट चाहिए, ठीक है, तो आपको अपने डोमेन और होस्टिंग परचेस करना पड़ेगा Bluehost से। और Bluehost से जब आप परचेस करोगे तो आपके लिए एक डिस्काउंट लिंक भी अवेलेबल है हमारे पास। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको डिस्काउंट लिंक मिलेगा, जहां से जाके आप 65 प्लस 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट आपको मिलेगा। 65% का डिस्काउंट आपको कंपनी प्रोवाइड करवाती है और 10% का जो एक्स्ट्रा डिस्काउंट है वो आपको हमारे लिंक के थ्रू मिलेगा। और इसके साथ ही Bluehost आपको फ्री एसएसएल सर्टिफिकेट प्रोवाइड करवाता है, फ्री क्लाउडफ्लेयर सीडीएन प्रोवाइड करवाता है, पहले साल के लिए आपको फ्री डोमेन प्रोवाइड करवाता है, ईमेल मार्केटिंग टूल देता है, Bluehost एसईओ टूल मिलता है, फ्री डेली बैकअप देखने को मिलेंगे, 100 से भी ज्यादा WordPress थीम्स आपको मिलेगा, आपको स्टॉक इमेजेस देखने को मिलेंगे और इसके अलावा आपको फ्री माइग्रेशन भी यहाँ पे देखने को मिलेगा। यानी कि इसके अलावा और अगर बात करें अगर डीप में, जो कि एक और चीज है डोमेन प्राइवेसी, यानी कि किसी को पता नहीं चलेगा कि आप ये जो वेबसाइट है वो किसकी है, ठीक है, आप जो भी डोमेन लोगे वो किसका कोई पता नहीं लगा पाएगा। तो डोमेन प्राइवेसी जैसे फीचर्स भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट देगा, डिपेंडिंग ऑन प्लान कि आप कौन सा प्लान लेते हैं। ठीक है गाइस, तो जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर आपको नहीं पता है कि कैसे परचेस करना है डोमेन और होस्टिंग, तो आपको यूट्यूब पे आके लिखना है Bluehost होस्टिंग, और आपको ये ऑरेंज कलर का वीडियो देखने को मिलेगा जिसके ऊपर मैंने लिखा है how to buy domain and hosting. और इस वीडियो के अंदर मैंने Bluehost से पूरे डोमेन और होस्टिंग परचेस किया है, एसएसएल सर्टिफिकेट को एक्टिवेट किया है और WordPress इंस्टॉल किया है और थीम भी इंस्टॉल करके आपको दिखाया। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको डिस्काउंट लिंक मिल जाएगा। और अगर आपको WordPress यूज करना अभी फिलहाल नहीं आता है, आप कंप्लीट WordPress सीखना चाहते हो, तो आपको लिखना है यूट्यूब पे WordPress tutorial for beginners demarketing wall. और ये हमारा दूसरा चैनल है जहां पर आपको देखने को मिलेगा ये वीडियो, जिसपे आप अभी देख सकते हो व्यूज है 1.1 मिलियन। तो ये है चार घंटे का वीडियो। अगर आप एक बार इस वीडियो को देख लोगे तो आप कंप्लीट WordPress सीख सकते हो और उसके बाद आप अपने करियर को एक डायरेक्शन दे सकते हो। ठीक है गाइस, अगर हो पाया तो इन दोनों वीडियोस के लिंक भी मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा, तो आप डायरेक्टली जाके वहां देख सकते हो। और अगर इन केस हम भूल जाते हैं तो आपको कैसे ढूंढना है वो मैंने आपको बता दिया। ठीक है, तो चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्लगइन की तरफ, जो कि है E triple W image optimizer. यानी कि ई का मतलब होता है एग्जैक्टली और फिर वर्ल्ड वाइड वेब। ठीक है, यहां पर है इमेज ऑप्टिमाइजर। ये जो प्लगइन है इसका मेन काम ये रहता है कि आपके इमेजेस को ये ऑप्टिमाइज कर देता है। ठीक है, डेफिनेटली आप अपने इमेज को कंप्रेस करोगे, सब कुछ करोगे, उसके बाद आप अपलोड करोगे, जो कि एक बंदे को करना चाहिए। एक ब्लॉगर हो चाहे ई कॉमर्स वेबसाइट हो, हमेशा अपने वेबसाइट पे इमेजेस को अपलोड करने से पहले उसको कंप्रेस कर लेना चाहिए और ऑल्ट एट्रीब्यूट्स के लिए उसको प्रॉपर रीनेम वगैरह करना चाहिए। बहुत सारी चीजें तो हम करते ही करते हैं, लेकिन इसके बाद भी और ज्यादा स्कोप रहता है ऑप्टिमाइज करने के लिए। वो काम करके आपको देगा इमेज ऑप्टिमाइजर। आप अगर इस प्लगइन का यूज करोगे तो आपके वेबसाइट की स्पीड को ये इंप्रूव कर देगा, आपकी इमेज को और ज्यादा कंप्रेस करके, यानी कि आपकी जो इमेज है वो जल्दी लोड हो जाएगी। और जल्दी लोड होने की वजह से जो यूजर्स आपके वेबसाइट पे आने आते हैं, यानी कि जो ट्रैफिक आता है, या फिर हम यूं भी कह सकते हैं जो विजिटर्स आते हैं आपके वेबसाइट पे, वो आपकी वेबसाइट जब जल्दी खुल जाएगी तो वो लोग आपकी वेबसाइट पे रहेंगे। मान लो कि आपका वेबसाइट धीरे धीरे खुल रहा है तो हो सकता है वो लोग आपके वेबसाइट पे आते ही चले जाए और इससे आपका जो बाउंस रेट है वो बढ़ जाएगा और आपका एसईओ खराब हो जाता है। ठीक है, लेकिन इस प्लगइन के होने की वजह से आपका बाउंस रेट कम होगा और आपका एसईओ इंप्रूव होगा। और एसईओ इंप्रूव होने से यह होगा कि गूगल के, गूगल पे आपकी जो साइट है और भी बेटर रैंक होगी। ठीक है, एक रैंकिंग फैक्टर ये भी रहता है, इसके अलावा भी एक सौ निन्यानवे रैंकिंग फैक्टर और है। ठीक है, लेकिन फिलहाल ये भी एक रैंक फैक्टर जिसमें आपकी वेबसाइट की जो स्पीड है वो जितनी अच्छी होगी उतना आपका एसईओ अच्छा होगा और उतना गूगल आपको ऊपर रैंक करेगा। ठीक है, तो ये वाला जो प्लगइन है इसका आप यूज कर सकते हो। इसके अलावा आता है हमारा थर्ड प्लगइन, वो है ऑटो ऑप्टिमाइज। तो गाइज ऑटो ऑप्टिमाइज प्लगइन का मेन जो काम रहता है वो ये है कि आपके वेबसाइट पे जो कोड है, जैसे कि जावास्क्रिप्ट हुआ, या फिर मान लो सीएसएस है, एचटीएमएल कोड है, ठीक है, तो इस तरीके के जितने भी आपके पास आपके वेबसाइट पे जो भी कोड्स रहेंगे, इस कोड को मिनीफाई कर देता है, ठीक है। और मिनीफाई करके ये करता है कि आपका कोड वैसा का वैसा रहेगा जैसे पहले था, लेकिन उसकी जो साइज रहेगी वो छोटी हो जाएगी। छोटे होने की वजह से जो page loading की जो स्पीड है, आपके सर्वर पे जो लोड है, ये सब कुछ कम हो जाएगा और जिसके वजह से आपकी जो साइट की स्पीड है वो ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाएगी। और इसके अलावा भी बहुत सारे आ, काम है जो ये प्लगइन करता है, जैसे कि अगर आप कोई इमेज अपलोड करते हो उसको वेब पी फॉर्मेट में कन्वर्ट कर सकता है, ठीक है। तो ये सारे काम भी ये करता है, लेजी लोड का भी काम ये कर लेता है। लेकिन इसका जो मेन काम है वो ये है कि इमेजेस को आ, जो अपने आपकी जो कोड है C S S, H T M L और जावास्क्रिप्ट, इनको मिनीफाई कर देता है। तो ये भी एक बहुत अच्छा प्लगइन है। आप इन दोनों प्लगइन को एक साथ यूज कर सकते हो, इमेज ऑप्टिमाइजर और ऑटो ऑप्टिमाइज, ये दोनों प्लगइन एक साथ काम कर सकते हो। और टोटल कैशे आप ले सकते हो या फिर फास्टेस्ट कैशे ले सकते हो, सुपर कैशे ले सकते हो, कोई प्लगइन आप यूज कर सकते हो। लेकिन मैं सजेस्ट करूंगा कि डब्ल्यू थ्री टोटल कैशे एक बहुत ही अच्छा प्लगइन रहेगा। अब आता है हमारे पास यहाँ पे फोर्थ प्लगइन जो कि है ए थ्री लेजी लोड। अब गाइस ये एक बहुत ही कमाल का प्लगइन है। अगर आप E triple W image optimizer use करते हो तो आपको इस प्लगइन को यूज करने की जरूरत नहीं है, या फिर अगर आप ये वाला प्लगइन यूज करते हो तो आपको इमेज ऑप्टिमाइज करने की जरूरत नहीं है, इमेज ऑप्टिमाइजर की जरूरत नहीं है। अगर आप दोनों यूज करते हो तो मैं ये कहूंगा कि कुछ हद तक अच्छा, अच्छी भी बात है, लेकिन कहीं ना कहीं आप एक जैसी दो इमेजेस अपने साइट पे जब आप यूज करते हो तो एक जैसी दो प्लगइन, सॉरी एक जैसे दो प्लगइन जब आप अपने साइट पे यूज करते हो तो दोनों प्लगइन लगभग एक जैसा काम करते हैं, तो उस केस में दो प्लगइन का लोड भी आपके साइट पे बढ़ जाता है। तो कहीं ना कहीं फायदा तो होगा ही, लेकिन एक और प्लगइन बढ़ने की वजह से आपको उतना फायदा नहीं होगा जितना आपको हो सकता था, ठीक है। तो प्लगइन कम से कम रखने हमें, और ऐसे प्लगइन्स रखते रखने चाहिए जो एक से ज्यादा काम कर देते हो, ठीक है। तो यहां पर जो है लेजी लोड भी एक कमाल का प्लगइन है। इसका काम यह है कि आपके इमेजेस को ये धीरे लोड करेगा। अब होता कैसे मैं बताता हूं। मान लो कि आपने अपने आ, साइट पे एक ब्लॉग पोस्ट लिखा है और उस ब्लॉग पोस्ट में आपने हजार या दो हजार वर्ड का आर्टिकल लिख लिया है और उसमें आपने पांच या छह इमेजेस डाले हुए हैं। तो जब आप कोई भी विजिटर आपके ब्लॉग पे आएगा और आपके उस ब्लॉग पोस्ट को ओपन करेगा, वो blog post within no time open हो जाएगी। फिर वो जैसे जैसे स्क्रॉल करेगा इमेजेस लोड होती जाएगी, यानी कि पेज ओपन हो चुका है, गूगल के नजर में आपका पेज ओपन हो चुका है, आपकी पेज स्पीड बहुत कमाल की है, आपको रैंक कर चुका है, इमेज को धीरे लोड करेगा उसके बाद, क्योंकि अगर इमेज भी साथ में लोड होगी तो पेज जल्दी लोड नहीं होगा। पहले वो टेक्स्ट को लोड करेगा, इमेज को लोड करेगा, फिर जाके पेज की लोडिंग कंप्लीट होगी। लेकिन टेक्स्ट को लोड करने में कोई टाइम नहीं लगता है। तो ये क्या करेगा प्लगइन, एक बार टेक्स्ट को लोड होने देगा और इमेज को आराम से लोड करेगा, ठीक है। तो इससे गूगल के नजर में आपकी साइट जो है वो फास्ट है, लेकिन अंदर इमेज थोड़ा सा धीरे थोड़ा। अब धीरे का मतलब इतना धीरे नहीं होता है कि मतलब यूजर परेशान हो जाए, ठीक है। जैसे यूजर स्क्रॉल करेगा इमेज दिखनी शुरू हो जाएगी, पहले से लोड करके नहीं रखेगा यूजर के लिए। यूजर जैसे जैसे स्क्रॉल डाउन होगा वैसे वैसे इमेज लोड होती जाएगी, मतलब जितना स्क्रॉल किया उतनी इमेज लोड होगी। तो कुछ ये मतलब होता है। तो इससे भी आपके साइट की जो परफॉर्मेंस बहुत अच्छी हो जाती है, क्योंकि यहाँ पे गूगल के नजर में और यूजर के नजर में कोई प्रॉब्लम नहीं दिखती है, लेकिन बैक एंड में बहुत बड़ा काम चलता है, यानी कि टेक्स्ट को पहले लोड करो और इमेज को प्रायोरिटी सेकंड नंबर पे दी जाती है और इमेज उसके बाद लोड होता है। तो इससे आपके साइट पे बहुत अच्छा इफेक्ट पड़ेगा। तो ये वाला जो प्लगइन है इस लिस्ट में सबसे बढ़िया इमेज ऑप्टिमाइजर एक तरह से ये है। हालांकि इमेज को ऑप्टिमाइज नहीं करता है, ये इमेज को बस पेज लोड होने के बाद लोड करता है, ठीक है। इससे पेज लोडिंग की जो टाइम है वो इंप्रूव हो जाती है और इमेज लोडिंग की जो टाइम है उसका गूगल को पता नहीं चलता है और आपके साइट की जो परफॉर्मेंस है बहुत काफी अच्छी रहती है, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट प्लगइन की तरफ। तो गाइज ये वाला जो प्लगइन है, इस प्लगइन के बारे में अगर मैं बात करूं तो ये एक बहुत ही कमाल का प्लगइन है, लेकिन मैं आपको एक चीज बताऊंगा कि तीन साल से इस प्लगइन का कोई भी अपडेट नहीं आया है, ठीक है। आप इस प्लगइन का यूज कर सकते हो, इसका नाम है डब्ल्यूपी डिसेबल। लेकिन अगर आप गूगल, जब आप अपना साइट बना रहे होंगे, आप अपने WordPress Plugin के लिस्ट में जब आप जाके सर्च करोगे डब्ल्यूपी डिसेबल तो आपको ये प्लगइन नहीं मिलेगा, आपको सर्च करना पड़ेगा रिड्यूस एचटीटीपी रिक्वेस्ट। जब आप ये सर्च करोगे तब जाके आपको ये प्लगइन मिलता है, ठीक है। पहले इस प्लगइन का नाम डब्ल्यूपी डिसेबल हुआ करता था, लेकिन अब इस प्लगइन का नाम reduce HTTP request disable emoji, लंबा चौड़ा नाम है, ठीक है। अगर मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इतना सर्च कर लेंगे तो आपको ये प्लगइन जो है मिल जाएगा। अब ये प्लगइन करता यह है कि आपके साइट पे जितने भी आ, ऐसी चीजें हैं जो कि यूज नहीं आ रही है, मतलब आपने अपने साइट पे एक बार चीजों को इंस्टॉल कर दिया है, ठीक है, लेकिन काफी टाइम से उसका बिल्कुल भी यूज नहीं आ रहा है, तो उन सब चीजों को वो डिसेबल करके रख देगा। यानी कि आपका, आपने हमेशा देखा होगा अपने लैपटॉप पे, आपके डेस्कटॉप पे बहुत सारे ऐसे आइकन्स होते हैं, ऐसे एप्लीकेशंस होते हैं, ऐसे गेम्स हो सकते हैं जिन्हों जिनको आपने सालों से नहीं खेला है। तो एक दिन आपको नोटिफिकेशन आता है, उन सब चीजों को रिमूव कर देते हैं जो यूज में नहीं आ रही है। तो वैसे ही आपकी वेबसाइट पे भी बहुत सी ऐसी चीजें होती है जो सालों से कोई ना तो आपके यूजर्स ने यूज किया ना ही आपने यूज किया है, तो वो चीज आपको भी नहीं पता होता है, आपके यूजर्स को भी नहीं पता होता है, लेकिन इस प्लगइन को पता होता है और ये प्लगइन उसको जो है डिसेबल करके रख देता है। और उसका डिसेबल होने से आपका जो रैम है, मतलब आपको जो सर्वर पे जो आपको रैम मिलता है जब आप होस्टिंग लेते हो, तो उस पर लोड कम पड़ता है और आपका रैम जितना खाली रहेगा उतना तेजी से आपकी जो साइट है वो काम करेगी, ठीक है। तो ये वाला प्लगइन बहुत ही काम का प्लगइन है, इसका अपडेट तीन सालों से नहीं आया है, ठीक है। तो वो एक बुरी बात जरूर है, लेकिन मैं आपको बताऊंगा इसका जो रिव्यू है बहुत ही कमाल के है और एक्टिव इंस्टॉलेशन बीस हजार से ज्यादा है, तो आप इस प्लगइन का यूज कर सकते हो, ठीक है। तो ये एक बहुत ही कमाल का प्लगइन। तो ये जो पांच प्लगइन है आप इनका यूज कर सकते हो। अगर आप पांचों प्लगइन रखते हो अपने साइट पे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन देखना कि अगर आप ये वाला यूज करते हो इमेज ऑप्टिमाइजर तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप लेजी लोड यूज मत करो, और अगर आप लेजी लोड यूज करते हो तो आप ये वाला यूज मत करो। और मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि लेजी लोड ज्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। ई ट्रिपल डब्ल्यू से बेटर प्लगइन है लेजी लोड, तो आप लेजी लोड का यूज कर सकते हो अपने वेबसाइट के परफॉर्मेंस को इंक्रीज करने के लिए। तो फिर से हम देख लेते हैं, पहला है डब्ल्यू थ्री टोटल कैश है जो कि आपकी वेबसाइट के ओवरऑल परफॉर्मेंस को बूस्ट करता है। इमेज ऑप्टिमाइजर जो इमेज को ऑप्टिमाइज करता है। ऑटो ऑप्टिमाइज जो आपके H T M L, C S S और जावास्क्रिप्ट को मिनीफाई करता है। और ए थ्री लेजी लोड जो आपके पेज को एक बार लोड कर देगा विद इन नो टाइम, और उसके बाद जैसे जैसे यूजर स्क्रॉल करेगा इमेज को लोड करता जाएगा, इसी वजह से हम उसको लेजी लोड बोलते हैं। और पांचवा है डब्ल्यू पी डिसेबल, जो आपकी वेबसाइट पे जो भी चीजें यूज हुई उनमें से जो इनएक्टिव चीजें है जिसका बिल्कुल भी यूज नहीं आ रहा आज की डेट में, उसको डिसेबल करके रख देता है ताकि आपका रैम में स्पेस बढ़ जाए और आपका वेबसाइट का जो ओवरऑल परफॉर्मेंस है वो इंप्रूव हो जाए। ठीक है गाइस, तो ये थी सारी कहानी हमारे इस वीडियो की, जो कि हम कहते हैं best WordPress plugins for WordPress website speed. ठीक है, तो अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप हमसे कमेंट में कर, कमेंट करके पूछ सकते हैं। और इसके अलावा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, क्योंकि यही सबसे इंपॉर्टेंट चीज थी इस वीडियो में कि आप इस वीडियो को लाइक करें, क्योंकि इससे हमें आगे और वीडियो बनाने की मोटिवेशन मिलती है। और जो होस्टिंग का डिस्काउंट लिंक है वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आपको एक्स्ट्रा टेन परसेंट का डिस्काउंट देखने को मिलेगा। और गाइस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर ले, ताकि इस तरीके के कोई भी ऑफर्स और ऐसे इंफॉर्मेशनल वीडियोस जो है आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और पसंद आए तो इसे लाइक कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि मैं नेक्स्ट कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।